हलो एवरीवन वेलकम टू माई चैनल नवी आज इन हैंड स्टूडियो कैसे हो आप सब लोग आज हम पेंटिंग का डिजाइन सेखेंगे फ्री हैंड पेंटिंग तो इसके लिए मैंने फैब्रिक लिया है कॉटन का फ्लैट प्रश लिया है और इसके लिए फैब्रिक यालो लिए फैले इसको अलका सब्रश को करना और पहले हमने सीखनें कव बनाना हलका सा कव में इसकी शेप देंगे हलकी किसी देखों इसे बिल्कुल हलके हाथों से ऐसे बिलग्ल एज़ी है यह प्रैक्टिस करने आपने इस चीज़् कि इस तरह से करके प्र फ्लैट ब्रु ब् में देखो बहुत इजी है यह पहले ब्रेश को रखना है साइड पर फिर थोड़ा सा बैंड करकी नीची को लेकर आने अगर हम यहां से शुरू करेंगे तो पत्ती बढ़ी होगी उपर से करेंगे तो छोटी होगी अब देखो ऐसे थोड़ा सा बड़ा साइज फिर छोटे करते जाने इसको बैंड करकी ऐसे ही यह फ्लैट ब्रेश के साथ होगा यह आपको हाथ चलाने का ही बस तरीका और कुछ नहीं इसमे उपर कॉर्नर रखना और फ्लैट कर देना इसको प्रेस करना हलका सा कब शेप देने है थोड़ी सी जो आपने बेस में लाइन लगाई है फर्स्ट लाइन लगाई है वो भी थोड़ी कब में होगी तो यह अच्छी पत्ती बनेंगे आपकी इस तरह से यह फ्री हैंड डिजाइन है अब दूसरी साइड ते भी स्तरा को जो आपको लग रहा है वो थोड़ी सी आप दुबारा लुक दे सकते हैं उनकी जो लाइट लग रही है अब दूसरी साइड से हम करेंगे नीचे से शुरू करेंगे दूसरी साइड बहार से शुरू करके अंदर को लेके जाएंगे सेम हरका सा कॉर्णर पर रखेंगे प्रेस करके नीची को शेप देंगे ऐसे बिल्कुल हाल की हातों से और लाइन के साथ साथ ही शेप जाएगी इसकी बिल्कुल एजी डिजाइन है यह इस तरह से देखो यह बेसिक से डिजाइन यह सी यूज आप पत्टी को पूरे स्वर्ट में प्रिंट कर सकते कि यह लग लग साइस की बनती हैं यह देखो यह एंड में इसकी छोटी सी बनाऊंगी मैं दोन्हों साइड बैंड करके इस तरह से हैं कि लीफ की लुक आ गई पूरी देखो कितने अच्छी लुक आ रही है बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की जूरत पड़ेगी और कुछ इसमें टफ कुछ भी नहीं है अब नेक्स्ट में से थोड़ी सी छोटी बनाऊंगी इसको भी वैसे कव देना हलका सा इस तरह से इसको भी आंड से शुरू करेंगी बड़ा छोटा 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 बस अपने यह जितनी भी आप लाइन लगाओगे कव में उसके अकॉर्णिंग लीफ बनानी है चोटी है तो यह छोटी में थोड़ा एंड कर देंगे इसको कि अब दूसरी साइड से भी ऐसी कि इस तरह से इसको कवर करना पूरे को देखो होगी कंप्लीट हमारी दुबारा वही जो लग रहा है लाइट उसको आप कवर करेंगे अब नेक्स्ट में एक और छोटा साइज आपको बता रही हूं आप चाहो इसको और बड़ी कर सकते हो जितनी चोटी कर सकते हो अपकी बर्जी है देखो बस उसी में आपको हाथ चलाना है उस तरह से कि वह पती जितनी आपनी लाइन लगा यह उसी में कवर हो जाए उसी में अपनी शेप ले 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 वो देखो यह छोटी है तो छोटी कवर कर दो इसको आपने जो लीव्स है उसकी शेप वैसी बनानी है पती है कि वह छोटी है चाह बढ़ी हो अब बस लोक उसकी आ जाए इस तरह से अब मैं आपको इसी फ्लैट प्रश से जो स्ट्रॉक्स होती है वो लिगाना सिखाऊंगी देखो इस तरह से ले लेने जो हम पेंट के अंदर यूज करते हैं फ्लावर्स की इस तरह से बस अपने हाथ ही गुमाना है सिर्फ ब्रश को बिल्कुल स्टेट रखना ह अगर आप बेंड करोगे तो वह मोटी हो जाएगी देखो इस तरह से बिल्कुल हलके आतों से चलाना है इसको इस तरह से कव देना थोड़ा था शेप देनी है इस तरह से यह डिजाइन आपके सामने रेडी है और इसी लीव से मैंने अपनी ये वाली कुर्ती रेडी की है ये वाली देखो कितनी अच्छी लग गई है वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक जूर करना थैंक और इस बीए लगे करना थे लाइक है इस वraleU